एक काव में एक दाता दिन नाम का किसान रहता था। दाता दिन अपनी लड़की गुपाल को रोज साम को सोने से पहले स्टार कीट 3D Animated Moral Stories सुनाया करता था। एक दिन उसने अपने पुत्र गुपाल से कहा। बेटा एक बात कभी मत भूलना कि भगवान हर जगा है। गुपाल ने इधर ओधर देख कर पुछा। इता जी अगर भगवान हर कहीं है तो मुझे क्यों नहीं देखते। दाता दिन ने कहा हम भगवान को देख नहीं सकते किन्तु वे हर जगा है। और हमारे सब कामों को वो देखते रहते हैं। कुछ दिन बाद अकाल पड़ा। दाता दिन के खेतों में फसल की नाम पर कुछ नहीं हुआ। दाता दिन दिन राज चिंता में रहने लगा। फसल ना होने की चिंताओं से दिनों दिन खाते जा रही थी। एक दिन अपने पुत्र गुपाल को लेकर रात की अंधेरे में वहां गाउं से बाहर गया। वहां दूसरे किसान की खेत से चोरी करके एक गठा अंध काट कर घर लाना चाहता था। उसने अपने पुत्र गुपाल को मेड़ पर खड़ा करके कहा। तुम चार और दित्ते रहो। को इधर आए या देखे तुम मुझे बता देना। गुपाल अपने पिता दाता दिन की बात मान कर मेड़ के पास खड़ा हो गया। जैसे ही दाता दिन खेत में अनकाटने बैठा गुपाल ने कहा। पिता जी रुकिये। दाता दिन घबरा कर गुपाल के पास आया और कहा। क्यों कोई देख रहा है क्या। तब गुपाल ने कहा, आँ देख रहा है, ताता दिन ने चारो और देखा, जब कोईन कहीं नहीं दिखा, तो उसने अपने पुत्रे से कहा, कहां, कौन देख रहा है, गुपाल ने अपने पिता के और देखते हुए कहा, पिता जी, आपने ही तो कहा था, कि इश्वर हर कहीं है, और सब के सब काम देखता है, तब तो वह आपको खेत काटते हुए भी देख रहा होगा, दाता दिन पुत्र की बात सुनकर लज्जित हो गया, चोरी का विचार छोड़कर वह घर लोट आया, इसलिए कहा गया है, इस्वर हर जगा है, और हम सब के कामों को देख रहा है, इसलिए हमें बिना किसी को हानी पहुँचाए, हमेशा इमानदारी और सयम से काम लेना चाहिए, बैमाने से किये गए कारे हमेशा नुकसान दायक होते हैं,